अभी indian navy की medical assistant, army medical assistant और एयरफोर्स Medical Assistant, अब आया है indian navy एसएसआर। ये भर्ती एसएसआर के थ्रू आई हुई है। बहुत सुनहरा अवसर है आप सभी को एक डॉक्टर के सहायक बनने में भारतीय सेना में, और जो कि एक लाइफ टाइम अचीवमेंट है। तो medical assistant only male candidate इसमें भरेंगे फॉर्म। ये भर्ती मेल कैंडिडेट के लिए है और ये अच्छा मौका है जो नॉन कम्बाटेंट में भर नहीं पाए या रह गए उनके लिए, जो पीसीबी उनके लिए अच्छा मौका है। ये मैथ वाले स्टूडेंट इस वीडियो को ना देखें जो मैथ वाले स्टूडेंट हैं। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10+2 फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में टोटल में 50% चाहिए और इन तीनों सब्जेक्ट का 50% यहाँ पे, और each subject physics, chemistry, bio, physics में भी 40%, केमिस्ट्री में भी 40 और बायो में भी 40। टोटल एग्रीगेट परसेंटेज है 50% का है और प्रत्येक सब्जेक्ट में 40-40% का है। एज कितनी है? जिन लोगों की एज 1 नवंबर 2003 से 30 अप्रैल 2007, इसमें भी वही सिस्टम है कि आप 17.5 से 21 साल के बीच के हैं तो डेट ऑफ बर्थ यदि 1 नवंबर 2003 और 30 अप्रैल 2007 के बीच में आप पैदा हुए हो तो इस फॉर्म को भर सकते हो। जब भी कभी डेट ऑफ बर्थ का डाउट हुआ करे तो आप इस डेट को देख लिया करो। ये ब्लॉक है एक, ठीक है, इस ब्लॉक में क्या है, 1 नवंबर 2003 में जिसकी डेट ऑफ बर्थ है और 30 अप्रैल 2007, इस बीच में आपकी डेट आ रही है तो ये समझ लो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर से स्टार्ट होती है और वेट आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर वेट की पूरी लिस्ट दी है, वहां उस वीडियो को देखें और अपना हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट कितना है वो सभी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट हो रहा, 7 सितंबर से इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। 10 दिन का समय दिया जाएगा। 17 सितंबर पे आपको रजिस्ट्रेशन भर देना है हर हालत में। उस रजिस्ट्रेशन के लिए डॉक्यूमेंट की क्या क्या ज़रूरत है, किस साइट पे आप रजिस्टर्ड करेंगे, नौसेना की indian navy की साइट है जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर आप जाके क्लिक करके देख सकते हैं। और इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे, ऑल सर्टिफिकेट मार्कशीट, 10th की मार्कशीट सर्टिफिकेट, 12th की मार्कशीट सर्टिफिकेट, जो बच्चा फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से है वही बायोलॉजी वाले स्टूडेंट भर सकते हैं। और इसमें सिर्फ आपको क्या चाहिए, ट्वेल्थ पास ही चाहिए। डोमिसाइल लगेगा, निवास प्रमाण पत्र, एनसीसी सर्टिफिकेट हो वो लगेगा, आधार कार्ड आपका और मार्कशीट और सर्टिफिकेट सभी आपके। अब हम बात करेंगे रजिस्ट्रेशन तो सात तारीख को स्टार्ट हो गया। पेमेंट कितनी होगी? स्टार्टिंग में आपकी पेमेंट इक्कीस हज़ार सात सौ होगी और जाके पेमेंट जो ख़त्म, पहली पेमेंट मिलेगी तो अट्ठाईस उनतीस हज़ार, लगभग पैंतीस हज़ार विद अलाउंस मिलेगी पहली पेमेंट। और जो ख़त्म होती है पेमेंट कितनी होगी, एक लाख तक। अगर बीस साल नौकरी करते हैं एक लाख, और और ज़्यादा करते हैं तो डेढ़ लाख, दो लाख ऐसे। इंश्योरेंस, यदि किसी भी फौजी की कुछ भी डेथ एट होती है तो इंश्योरेंस आपका पचहत्तर लाख का है, जो कि रिकवरी पर मिलते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूँ क्या है इसका। स्टेज फर्स्ट, स्टेज सेकंड, ये स्टेज है, स्टेज के अकॉर्डिंग सिलेक्शन होता है। पहले स्टेज फर्स्ट में क्या किया जाएगा, हम सभी जब फॉर्म डालेंगे, उस फॉर्म को जब अप्लाई करते हैं तो कैंडिडेट के एडमिट कार्ड शॉर्ट लिस्ट होते हैं एज पर स्टेट वाइज। आपके राज्य के अनुसार कैंडिडेट के जो एडमिट कार्ड हैं वो शॉर्ट लिस्टेड होंगे। इस एडमिट कार्ड किस तरीके से देते हैं, जितनी वैकेंसी है जिस राज्य, उत्तर प्रदेश से सपोज दस वैकेंसी है तो एक वैकेंसी पे एक वैकेंसी पे दस, तो एक दस वैकेंसी पे सौ लड़के स्टेट यूपी से, ऐसे ही हर जगह से एक वैकेंसी पे दस बच्चे को अवसर दिया जाता है, उन दस बच्चों में से एक बच्चे को लिया जाता है। अब हम बात करेंगे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट में कॉल लेटर किस किस तरीके से आता है। कॉल लेटर जो होता है, जिसे एडमिट कार्ड भी बोलते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो में जो आपके मार्क्स होते हैं, कॉल लेटर उसी के आधार पर आता है। जो जितने मार्क्स जिसके ज़्यादा होते हैं टॉप कैंडिडेट को देते हैं, और स्टेट वाइज वैकेंसी के अनुसार भी देते हैं। जो स्टेज फर्स्ट का काम है आपका एडमिट कार्ड भेजना, कॉल लेटर जिसे बोलते हैं, तो जिनके मार्क्स फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो में ज़्यादा हैं उन्हीं के चांस हैं इसमें एडमिट कार्ड आने के। स्टेज टू में क्या होगा, आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट सौ मार्क्स का होता है, एक घंटे का टाइम होता है, मतलब साठ मिनट में सौ क्वेश्चन करने हैं without any wasting of time. सौ क्वेश्चन आपको साठ मिनट में करने हैं, इसलिए तैयारी बहुत अच्छी करनी पड़ेगी और इसकी प्रैक्टिस भी बहुत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस सेट जो पेपर होंगे। क्वेश्चन जो आएगा वो दो लैंग्वेज में आएगा, हिंदी और इंग्लिश में। इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे, इंग्लिश आएगी, विज्ञान आएगी, बायोलॉजी आएगी, जनरल अवेयरनेस आएगी और रीजनिंग आएगी। ये पांच सब्जेक्ट आएंगे, English, science, bio, general awareness जिसे जीके बोलते हैं, और रीजनिंग। ये पांच सब्जेक्ट आएंगे। पांचों के जो मार्क्स अलग-अलग होंगे, 25 25 25 के, जिसमें एक इंग्लिश का होगा, एक साइंस का होगा, एक बायोलॉजी का होगा और जनरल अवेयरनेस और रीजनिंग एक होगा, जिसमें 25 मार्क्स होंगे। सभी में पास होना अनिवार्य है। 25 25 के चार, अ, सेक्शन आएंगे जो 100 क्वेश्चन बनते हैं, तो उनको सबको आपको सिर्फ 60 मिनट में अटेंड करना है। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। और ये रिटन के बाद जब रिटन में आप क्लियर हो जाते हैं तो फिर आपका पीएफटी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट। उसी दिन फिजिकल फिटनेस टेस्ट हो जाता है या इसकी डेट दी जाती है। 1.6 किलोमीटर मतलब 1600 मीटर 6 मिनट 30 सेकेंड में होगा। साढ़े छः मिनट में 1600 मीटर दौड़ना है आपको हर हालत में। तो पुशअप 15 होंगे, सिटअप 15 होंगे, स्क्वाट 20 होंगे। तो 1600 मीटर की दौड़ साढ़े छः मिनट में होगी। इसके बाद जब ये सब पीएफटी पास कर लोगे उसके बाद आएगा आपका मेडिकल। मेडिकल में हर चीज़ होगी, खाली पेट और after breakfast, A to Z. Medical का वीडियो एक अलग दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको आप देख सकते हैं मेडिकल में क्या-क्या होता है। इसके दौरान अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो फिर आप आगे मेरिट लिस्ट में नहीं जाएंगे। मेडिकल में अनफिट होते हैं तो 5-6 दिन का टाइम दिया जाएगा। आर्मी हॉस्पिटल, एयरफोर्स या नेवी वाले हॉस्पिटल से फिट करा के आपको रिपोर्ट करना है। अदरवाइज फिट नहीं होते हैं तो आपका यहाँ से काम खत्म हो जाएगा। फिर नेक्स्ट लेवल पर आएंगे यदि जो सभी पास हो जाते हैं, आप जैसे ही रिटन में पास हो जाते हैं, PFT physical fitness test pass कर लेते हैं और उसके बाद मेडिकल भी फिट हो जाते हैं, तो आपकी बनेगी मेरिट लिस्ट। मेरिट लिस्ट किस बेस पर बनती है वो भी बता देता हूँ। रिटन टेस्ट जो हुआ, फिजिकल हुआ आपका, इसके बेस पे आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी जो मेडिकल पास होगा। इसके बाद जो कट ऑफ जाएगा वो स्टेट वाइज कट ऑफ जाता है, ठीक है।
जैसे ही फाइनल मेरिट लिस्ट होगी तो आपकी ज्वाइनिंग लेटर आएगा, ज्वाइनिंग के बाद ट्रेनिंग होगी, फिर बनेंगे आप indian navy के Medical Assistant. कुछ इंपॉर्टेंट डेट बता रहा हूँ, उनको नोट कर लीजिए। जैसे आपका फॉर्म अप्लाई डेट है 7 सितंबर से 17 सितंबर के बीच, बिल्कुल ना भूलें। और आपका रिटन टेस्ट है 15 अक्टूबर से 30 अक्टूबर के बीच, कभी भी हो सकता है। अपनी तैयारी बना के रखें, पूरी तैयारी के साथ रिटन टेस्ट देने जाएं, बेस्ट ऑफ लक रहेगा इसके लिए हमारी तरफ से। इसके बाद आपका जो ट्रेनिंग स्टार्ट होगी वो होगी आपकी नवंबर 2024 में ट्रेनिंग स्टार्ट होगी। 3 महीने का समय है। इस ऑल प्रोसेस के लिए मेरे तरफ से बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं फिर से एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। जय हिंद।